वंश बहुत उत्साहित था। महीनों की उम्मीदों के बाद वह आखिरकार अपने सपनों के कॉलेज में एडमिशन ले चुका था। वह जिस हॉस्टल में रहने वाला था, वह कॉलेज के ठीक पीछे एक पुरानी और विशाल इमारत थी। उसकी वुडन फ्लोरिंग और मोटी पत्थर की दीवारें एक रहस्यमय आकर्षण पैदा करती थीं। वह जगह ठीक वैसी थी जैसे आप किसी हॉरर नॉवेल में पढ़ते हैं, लेकिन पहली रात कुछ अजीब महसूस हुआ। जैसे ही वंश ने अपना सामान खोला और छोटे से कमरे में बिस्तर पर लेटने की कोशिश की, उसे ऐसा महसूस हुआ कि वह अकेला नहीं था। दीवारें जो बहुत पुरानी थीं, जैसे उसके साथ सांस ले रही थीं और किसी जीवित चीज की तरह कराह रही थीं। उसने इसे नजरअंदाज किया, यह सोचकर कि आखिरकार यह पुरानी इमारत है। उस रात जब वह बिस्तर पर लेटा था और सोने की कोशिश कर रहा था, उसे कुछ महसूस हुआ। किसी का वजन, एक मौजूदगी। पहले तो उसने सोचा कि यह उसकी कल्पना है, लेकिन फिर बिस्तर के नीचे धीरे से हिलने की आवाज आई, जैसे कोई उसके पास बैठा हो। वंश का दिल तेजी से धड़कने लगा। उसकी आंखें कमरे में इधर उधर घूमने लगीं, लेकिन अंधेरे में कुछ भी दिखाई नहीं दिया। हवा और भी ठंडी हो गई। उसने कंबल को कसकर ओढ़ लिया और फिर हल्की सी आवाज आई, एक फुसफुसाहट, धीमी, खरखराती, जैसे एक सिसकी हो।
निकलो, बाहर जाओ।
बाहर जाओ। ये सुनकर वंश के होश उड़ गए। उसकी सांस थम गई और वह जल्दी से उठ बैठा। बिस्तर में एक चरचराहट हुई, जैसे किसी ने अपनी साइड बदली हो, लेकिन कमरा खाली था। फुसफुसाहट जारी रही, उसके चारों ओर गूंज रही थी। यह सिर्फ उसकी कल्पना नहीं थी, यह रियल में हो रहा था। जैसे जैसे और रातें बीतती गई, यह मौजूदगी और भी मजबूत होती गई। अब सिर्फ बिस्तर ही नहीं हिलता था, यह महसूस होने लगा जैसे किसी के हाथ उसकी टांगों को छू रहे हों। कुछ अदृश्य चीज की ठंडी सांस उसकी त्वचा पर दबाव डाल रही हो। उसने हर तरीका आजमाया, प्रार्थनाएं की, अगरबत्तियां जलाईं, यहां तक कि हॉस्टल के देखरेख करने वाले से भी मदद ली, लेकिन कुछ भी काम नहीं आया। मौजूदगी नकारात्मक थी। एक रात जब वह थका हारा और हताश था, वंश ने इसका सामना करने का फैसला किया। वह जागता रहा, दीवारों पर उभरते हुए साए को देखता रहा और उसकी धड़कन कानों में गूंज रही थी। आधी रात के बाद जब सब कुछ गहरी खामोशी में डूबा हुआ था, उसने फिर वही फुसफुसाहट सुनी, अब और भी साफ।
जाओ या ये कष्ट झेलो।
तभी वंश को एहसास हुआ, यह मौजूदगी बिस्तर से जुड़ी थी, उसी कमरे से, लेकिन शायद इसे हमेशा के लिए निकालने का एक तरीका था। डरी हुई हथेलियों से उसने अपना फोन खोला और एक पुरानी विधि ढूंढी जो रेस्टलेस आत्माओं को खदेड़ने का वादा करती थी।
वह विधि सरल थी, लेकिन इसके लिए साहस की जरूरत थी। वंश में जो भी ताकत बची थी उसने जुटाई और मंत्र पढ़ना शुरू किया। उसकी आवाज कांप रही थी, लेकिन दृढ़ थी। जैसे ही उसने शब्दों का उच्चारण किया, कमरे का माहौल गहरा हो गया और हवा भारी हो गई, जैसे कोई तूफान आ रहा हो। अचानक बिस्तर जोर से झटके के साथ हिला और एक ठंडी भूतिया आकृति साय से बाहर आई। उसका चेहरा पीला था, उसकी आंखें गहरे अंधकार से भरी थीं। वह उसकी ओर बढ़ी, लेकिन वंश ने हिम्मत नहीं हारी। उसने मंत्र खत्म किया। आकृति ने जोर से चीखा, एक कष्टकारी आवाज और एक आखिरी ठंडी रोशनी की चमक के साथ वह गायब हो गई। कमरे का तापमान सामान्य हो गया, हवा हल्की हो गई। वंश पसीने से तरबतर बिस्तर पर गिर पड़ा, लेकिन राहत महसूस कर रहा था। कमरा अब शांत था। अगली सुबह उसने सूरज की रोशनी को अपनी खिड़की से आते हुए देखा और पहली बार कई दिनों में कोई फुसफुसाहट नहीं थी, कोई मौजूदगी नहीं थी। वह डर अब खत्म हो गया था। रूम अब उस आत्मा से मुक्त लग रहा था, पर वंश ने रिक्वेस्ट करके अपना रूम चेंज कर लिया। लेकिन जब भी वह हॉस्टल के उस कमरे के पास से गुजरता, वह अपने मन के किसी कोने में यही सोचता कि क्या वह आत्मा अभी भी वहीं थी, बेचैन, घूरती हुई और इंतजार करती हुई अगली बार उस रूम और बिस्तर को लेने वाले का।